Hello students, myself CS Pridhi Singh और बच्चो आज जो मैं आपके साथ discussion कर रहे हूँ वो है कि अगर आप class 12th के बच्चे हो और आप CS करना चाहते हो, 12th pass कर चुके हो तो right time to start CS course क्या होगा? देखे बच्चो आपको 12th के बाद जो exam देना है वो है first stage जिसको बोलते हैं CSWT तो अगर आप पहले level करना चाहते हो तो उसके लिए आपको exam देना होगा CS Executive and Trans Test अब मुद्ध यह उठता है कि मैं हम इसका exam कब और कहां और कैसे होता है वैसे तो आप इसी video के description box में detailed information CSWT के बारे में आपको मिल जाएगी लेकिन उसी के साथ साथ मैं आपको बता देती हूँ साल में चार बार CSWT के exam होते है May, July, November and Gen तो अगर अभी अपने एपरिल में exam दिये हैं अपने तो आप एक बार May में ट्राइ कर सकते हो May में भी exam दे सकते हो CSWT का and July तो आपको देना ही देना है और बच्चों अगर आप mentally prepared हो चुके हो कि मुझे CS साथ करना है तो पहला level आपका होते है CSWT और CSWT की सबसे बड़ी आपके लिए एक खुश खबरी है कि CS practicing classes मतलब हमारी institute ने आपके लिए CSWT का पूरा course कर रखा है बिलकुल free, completely free of course बैम क्यों मैं आपको बताना चाहूंगी अगर आप CSWT करना चाहते हो तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना इसी वीडियो की description box में जाना है वहाँ आपको application का link मिलेगा आपको app install करनी है और course कर देना है start उसमें आपको सारा का सारा lecture मिलेगा आपको revision sessions मिलेंगे आपको test series मिलेगी वो है हमारा free of course जिसका कोई charge हम नहीं लेते लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपको face to face में आना है तो हमारी classes CS प्रिटिसिंग classes के नाम से लक्षमी नगर डेली में सलती है आप वो कर सकते हो तीसरा आप चाहते हो कि मुझे घर पर ही live करना है तो आप बिना दिल्ली आए घर पर भी face to face class के साथ live class हमारी चलती है वो भी कर सकते हो तो अगर आप class 12 के बच्चे हो और 12 के exam अब दे चुके और CS करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से आपको मे या फिर जोलाई इन दोनों में से आपको exam दे देना चाहिए अगर आप में attempt देना चाहते हो तो 15 April last date होती है CSWT का registration कराने के लिए अगर preparation की बात करें तो हमारे हाँ पर 30 days का planner होता है 1 April से 30 April तक आप क्या कर सकते हो पूरा course कर सकते हो और 30 April के बाद 1st May से हमारे हाँ पर revision session होते है वो आप join कर सकते हो और 9 या 10 माई को आपका exam होता है आप CSWT का exam दे सकते हो उसी के साथ अगर आप ये नहीं देना चाहते तो आप July attempt भी कर सकते हो आप अगर CS करना चाहते हो और आपने मान लिया कि मुझे CS join करना है तो आप इस channel को subscribe करना ना भूले Thank you, have a wonderful day